नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में टाटा पावर के कलेक्टिवली जितने भी न्यूज़ हैं उन सभी न्यूज़ को थोड़ा सिंपली समझेंगे। आगे के ट्रेंड जो पहले ही हमने कहा कि वीक है तो इसको भी समझेंगे, और इसके बदले जो दूसरा स्टॉक मुझे बेटर लग रहा है वो है पेटीएम, तो उसके चार्ट को भी समझेंगे। ये तीनों ही डिस्कशन इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। तो एपिसोड में बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट चाहे तो ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो शेयर करें। यहाँ देखेंगे अपडेट एक हुआ था जहाँ डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज के साथ कंपनी ने एमओयू साइन करा महाराष्ट्र के अंदर। ये न्यूज़ ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है। इसके अलावा आईसीआईसीआई का टारगेट 500 है। ICICI Securities bullish on Tata Power has recommended buy rating on stock with a target price of 500 in its research report. तो ये 500 का टारगेट दे रहा है, इसको अभी इग्नोर करो। जो एमडी का इंटरव्यू है 2030 तक जो कंज्यूमर से रेवेन्यू 50% होएगा, जो इस समय 80-20 है उसको 50-50 करने की बात की जा रही है। अभी तो 90 और 10 है, तो ये भी न्यूज़ हमने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ है। इस सभी के साथ जो पावर सेक्टर का जो रेजिस्टेंस फोर्थ जून वाला है उसको रिट्रेस नहीं कर पा रहा है, वहां से ब्रेकडाउन आ रहा है। और टाटा पावर जो है अपने एक यहाँ देखेंगे तो सिंपली क्या समझ में आएगा, ये जो एक कंसोलिडेट जोन है, यहाँ देखेंगे एक कंसोलिडेट जोन है, उस जोन को ब्रेकडाउन करा, तो ये 500 900 के टारगेट को इग्नोर करें, प्रोबेबिलिटी 340 320 दिख सकता है। दूसरा स्टॉक जो मैंने कहा कि इसके बदले पे आप ले सकते हैं या आप देख सकते हैं, वो स्टॉक है पेटीएम। पेटीएम इसीलिए जो कि इसने एक कंसोलिडेट जोन करके ब्रेकआउट करा, प्रोबेबिलिटी ये वाला जो है 640 और 800 जैसा लेवल दिख सकता है। और जब तक ये स्टॉक मिनिमम 480 के नीचे नहीं गया तब तक बिल्कुल वीक नहीं होगा।